बड़ी खबर का रुख करेंगे। बड़ी खबर आ रही है chandigarh से, जहां अभय सिंह चौटाला ने इस्तीफा दिया है। बड़ी खबर फिलहाल बता रहे हैं, अभय सिंह चौटाला ने इस्तीफा दिया है और हरियाणा विधानसभा सदस्यता से इस्तीफा जो है वो अभय सिंह चौटाला ने दिया है। बड़ी खबर, किसानों के समर्थन में अभय सिंह चौटाला उतर आए हैं। नए कृषि कानूनों के विरोध में उतरे हैं अभय सिंह चौटाला, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। बड़ी खबर फिलहाल chandigarh से बता रहे हैं, अभय सिंह चौटाला ने इस्तीफा अपना दिया है, जिसके बाद जो कारण है वो बताया जा रहा है किसानों को अपना समर्थन देने के लिए हरियाणा विधानसभा सदस्य के रूप में जो थे उन्होंने इस्तीफा अपना दिया अभय सिंह चौटाला ने, और किसानों के समर्थन में अब खुले तौर पर, सार्वजनिक तौर पर और प्रत्यक्ष तौर पर नजर आएंगे अभय सिंह चौटाला भी। तो बड़ी खबर फिलहाल, अभय सिंह चौटाला ने इस्तीफा दिया है। हरियाणा विधानसभा सदस्य से इस्तीफा उन्होंने दिया और मुद्दा ये रहा, मसला भी वही रहा, किसानों का समर्थन यहां पर करना चाहते हैं अभय सिंह चौटाला, जिस वजह से नए कृषि कानूनों के विरोध में अभय सिंह चौटाला भी अब उतर आए हैं और इस्तीफा उन्होंने दे दिया। तो बड़ी खबर फिलहाल chandigarh से देखिए, बीते 2 महीने से भी ज्यादा समय से देश भर में जो प्रदर्शन है कृषि कानूनों के विरोध में वो जारी है। कल 26 जनवरी को जब किसानों ने ट्रैक्टर परेड निकाली वो भी काफी ज्यादा विवादास्पद रही। कई चीजें ऐसी हुई जिसमें बयानबाजियां यहां पर उनको हवा मिली है और बड़ा मुद्दा बनता हुआ फिलहाल ये नजर आ रहा है। ऐसे में अभय सिंह चौटाला का इस्तीफा देना एक नया जो रोचक मुद्दा है वो हुआ है। हरियाणा विधानसभा सदस्य से इस्तीफा उन्होंने दिया है और किसानों के समर्थन में उतरे हैं अभय सिंह चौटाला। तो नए कृषि कानूनों के विरोध में अभय सिंह चौटाला उतरे हैं। अधिक बातचीत के लिए वरिष्ठ संवाददाता नीरज मेहरा इस वक्त मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। नीरज जी, 2 महीने से जो किसानों का आंदोलन जारी है केंद्रीय कृषि बिल के विरोध में, कल 26 जनवरी को ट्रैक्टर मार्च हुआ, एक विवादास्पद रूप वहां पर देखने को मिला। ऐसे बीच में अभय सिंह चौटाला का इस्तीफा देना विधानसभा की सदस्यता से कैसे देखते हैं इसे?
देखिए, बिल्कुल हरियाणा की राजनीति के लिए बड़ा ही झटका है और खासतौर पर जो सरकार है उसके लिए, क्योंकि इंडियन नेशनल लोकदल के विधायक और महासचिव भी हैं पार्टी के अभय सिंह चौटाला, लगातार दबाव भी बना रहे थे और कोशिश भी कर रहे थे कि सरकार पर किसी न किसी तरीके से कृषि कानूनों को लेकर, लेकिन सरकार ने इनकी बात पर ध्यान नहीं दिया और अब लगता है उन्होंने तय कर लिया था पहले से ही, यदि सरकार इन कृषि कानूनों को वापस नहीं लेती है तो इस्तीफा दे देंगे, क्योंकि लगातार इस बात की वो घोषणा कर रहे थे।
जी
और आखिरकार आज उन्होंने पहले ईमेल करके अपना इस्तीफा जो है विधानसभा स्पीकर को भेजा और उसके बाद में खुद उन्होंने स्पीकर जो ज्ञानचंद गुप्ता है उनको अपना इस्तीफा सौंप दिया है और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि वो किसानों के साथ है और कृषि कानूनों के विरोध में ही उन्होंने अपना इस्तीफा दिया है। तो एक तरह से ये अब खट्टर सरकार के लिए कहीं ना कहीं खतरे की घंटी बन सकता है और आने वाले समय में और दूसरे जो विधायक जिन्होंने समर्थन दे रखा था वो भी अपना समर्थन वापस ले सकते हैं।
जी
तो ये देखना पड़ेगा भारतीय जनता पार्टी को भी और हरियाणा सरकार को भी कि जो दूसरे दलों से जुड़े हुए लोग हैं जिनके बल पर हरियाणा में खट्टर की सरकार बनी है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, उसके लिए कहीं ना कहीं खतरे की घंटी ये एक तरह से है। और अभय सिंह चौटाला ने साफ तो कर दिया है कि वो अब किसानों के समर्थन में खुलकर काम करेंगे और वो किसानों के साथ हैं और उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। वे ऐलनाबाद से विधायक चुने गए थे और लगातार सरकार पर इस बात का दबाव बना रहे थे कि सरकार जो कृषि कानून है उनको वापस ले, लेकिन उनकी बात नहीं सुनी गई और आखिरकार उन्होंने आज अपनी विधायक पद से इस्तीफा दे दिया है।
जी
हालांकि अभी तक उनका इस्तीफा स्वीकार नहीं किया गया है।
जी चलिए नीरज जी, बहुत शुक्रिया तमाम बातचीत के लिए।
जयती।
कोरोना काल से बंद पड़े।